दोस्तों, हमारी आज की वीडियो में हम एक सवाल पर बात करेंगे जो कि आयशा वहीद ने मुझसे पूछा फेसबुक पर कि क्यों एक नार्सिसिस्टिक यानी कि नरगिसियत पसंद शौहर जो है वो दुनिया के सामने तो बहुत पुरएतमाद, चार्मिंग, खुश मिजाज, कामयाब, सेटल्ड इंसान होता है, लेकिन जो बीवी होती है वही दर्द समझ सकती है उस इंसान के साथ रहने का, उस narcissisticthusband के साथ रहने का। और यही मैं नार्सिसिस्टिक औरतों के लिए भी बोलूँगी जिनके शौहर हजरात इस दर्द से गुजरते हैं कि उनकी बीवी पूरी दुनिया के सामने तो बहुत चार्मिंग, खुश मिजाज, परफेक्ट औरत होती है, लेकिन उसके जो माइंड गेम्स हैं या जो उसका नार्सिसिस्टिक बिहेवियर है उससे शौहर ही वाकिफ़ होता है। वो उर्दू में मुहावरा है ना कि कब्र का हाल तो मुर्दा ही जानता है। तो जी हाँ, ऐसे स्पाउस के साथ, ऐसे शौहर या बीवी के साथ जो रहने का दर्द है वो उनका पार्टनर ही जानता है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं नार्सिसिस्टिक लोगों को ब्लेम नहीं करूँगी। आज मैं आपको वो रियलिटी, वो हकीकत बताऊँगी जो आपको narcissist से ज़्यादा अपने ऊपर गौर करने पर मजबूर करेगी। और आज की इस वीडियो में सिर्फ पार्टनर नहीं बल्कि अपनी ज़िंदगी के हर पहलू में आप गौर व फ़िक्र के साथ फ़ैसले लेंगे। आपको समझ आ जाएगी कि ज़िंदगी में, दुनिया में और फितरत में जो नेचर है उसमें हर चीज़ की कीमत होती है, प्राइस होती है, और हमें वो कीमत अदा करनी पड़ती है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे आपको पसंद हो ना हो, कीमत तो अदा करनी पड़ेगी। तो आज हम कीमत पर बात करेंगे और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो narcissist शौहर है या जो narcissist बीवी है वो आपकी ज़िंदगी में क्यों है और कैसे वो आपकी ही कोताही की वजह से आपकी ज़िंदगी में है और आपने किस तरह से उसके साथ डील करना है, कैसे आपने उसके साथ चलना है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि जो हमारी दुनिया है, जो फितरत है, इसमें कोई भी चीज़ फ्री में नहीं आती। यहाँ पर हर चीज़ की कीमत होती है। जो भी हाई अचीवर लोग होते हैं, जो ज़िंदगी में बहुत कुछ हासिल करते हैं, उनमें से ज़्यादातर नार्सिसिस्टिक होते हैं। सारे नहीं, ज़्यादातर की बात करूँगी। 99% हाई अचीवर्स बहुत मिजरेबल लोग होते हैं, बहुत ही दुखी, अफसुर्दा, सैड, मिजरेबल। जबकि 1% जिनको बाप दादा से बहुत सारी जनरेशनल वेल्थ मिली होती है और उन्हें लाइफ में इतना स्ट्रगल नहीं करना पड़ता हाई अचीवर बनने के लिए, सब कुछ प्लेट में मिल जाता है, तो वो लोग इतने मिजरेबल नहीं होते। 1% मैं हर जगह एक्सेप्शन रखती हूँ क्योंकि सब इंसान ऐसे नहीं होते, पर ज़्यादातर हाई अचीवर्स बहुत मिजरेबल लोग हैं। क्योंकि इस दुनिया में ना हाई अचीवर बनने की, खुश मिजाज इंसान बनने की, खुश अखलाक इंसान बनने की, पुरएतमाद, कामयाब इंसान बनने की एक कीमत है और वो कीमत हर इंसान अदा करता है, चाहे वो narcissist हो या ना हो।
जो भी बंदा नार्सिसिस्टिक होता है उसकी जो दुनिया है ना वो एक्सटर्नल होती है, बाहरी ज़ाहरी होती है। वो अपने अंदर की दुनिया में ना ही काम करता है इतना और ना ही वो उससे कनेक्टेड होता है। उसके लिए हर चीज़ बाहर से आती है, वैलिडेशन बाहर से आती है, पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए, बच्चे अच्छे दिखने चाहिए, बीवी टिप टॉप होनी चाहिए, घर अच्छा होना चाहिए, गाड़ी अच्छी होनी चाहिए, पोस्ट और रैंक अच्छा होना चाहिए, सैलरी अच्छी होनी चाहिए, लोग मुझसे इम्प्रेस होने चाहिए, मेरी पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए, मेरे दोस्त, मेरे आसपास बैठे हुए लोगों का स्टेटस अच्छा होना चाहिए। तो यहाँ पर हर चीज़ ना बाहर है, एक्सटर्नल है। उनका जो इंटरनल है उस पर वो कभी काम नहीं करते, वो कभी अपने अंदर नहीं झांकते, क्योंकि उनकी सारी एनर्जी एक्सटर्नल में जा रही है, बाहर चीज़ें अचीव करने में जा रही है। और वो औरत जो किसी नार्सिसिस्टिक आदमी से शादी करती है, क्या देखकर शादी करती है? उसका घर, उसकी गाड़ी, उसकी पर्सनैलिटी, उसका चार्म, उसकी उसकी गुफ्तगू का अंदाज़, उसका इंटेलेक्ट, वो एक हैंडसम इंसान है, खूबसूरत इंसान है, खुश मिजाज है, अच्छी पोजीशन पर है, अच्छा पैसा कमाता है। ये सब देखकर जब आपने उससे शादी कर ली, वो आपकी ज़िंदगी में आ गया, तब तो आपको बहुत अच्छा लगा। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया और आपकी सारी मटीरियल नीड्स पूरी हो गई, और अब आप देख रहे हो कि इस इंसान के पास सिवाय मटीरियल के, सिवाय ये जो High Achiever है, जो कामयाबी है, इसके अलावा इस इंसान के पास और कुछ नहीं है। क्योंकि जब आप बहुत अरसा किसी इंसान के साथ रहते हो तो आपको कनेक्शन चाहिए, आपको डेप्थ चाहिए, आपको एम्पैथी चाहिए, आपको प्यार चाहिए, अंडरस्टैंडिंग चाहिए। वो आपको नहीं मिलने वाली उस इंसान से, क्योंकि उसने अपनी सारी ज़िंदगी कामयाब इंसान बनने में लगा दी, उसने अपनी सारी ज़िंदगी लोगों को इम्प्रेस करने में लगा दी। लेकिन अब आपको उससे प्यार चाहिए, अंडरस्टैंडिंग चाहिए, लॉयल्टी चाहिए, सिंसियरिटी चाहिए, वो तो आपको नहीं मिलने वाली। तो यहाँ पर जिस चीज़ को देखकर आपने उस इंसान से शादी की थी ना, वो तो वो आपको दे रहा है। अब जो आपकी डिमांड्स हैं वो वो पूरी नहीं कर सकता, उस दर्द से आपको गुजरना पड़ेगा, क्योंकि वो तो आपकी ज़िंदगी में आ चुका है। अब अब आपको देखना होगा ना कि मैंने यही देखकर तो शादी की थी, इकलौता है, अब्रॉड से पढ़कर आया है, बाप का बिजनेस संभाल रहा है, तो अब तो आपको देखना पड़ेगा। अब वो इकलौता है, बेनिफिट्स आपको मिले हैं मटीरियल, तो साथ में उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी तो होंगे ना। फितरत में मैंने कहा ना, कोई भी चीज़ फ्री में नहीं आती, कोई भी चीज़ फितरत में ऐसे कंप्लीट अच्छे अच्छे पैकेज में नहीं आती, उसके साथ उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी आते हैं, आपको प्राइस पे करनी पड़ती है। तो यहाँ पर बहुत से लोग कहेंगे कि हमने तो लव मैरिज की ही नहीं थी, हमारी तो अरेंज है। अरे तो आपके पेरेंट्स ने ये चीज़ें देखकर सेलेक्ट किया ना आपके हस्बैंड को कि गाड़ी अच्छी है, जॉब अच्छी है, इतना खुश मिजाज है, अच्छा दिखता भी है, फैमिली देखो कितनी पढ़ी लिखी है, घर में सारे बहन भाई बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत ही अच्छा माहौल है घर का।
तो पेरेंट्स के पास वो डेप्थ नहीं थी। पेरेंट्स ने ज़ाहिरी चीज़ें देखी, एक्सटर्नल चीज़ें देखी और बेटी को दे दिया, रिश्ता कर दिया बच्ची का। अब जाहिर सी बात है वो चीज़ें तो मिलेंगी उस लड़की को, लेकिन जो दूसरी साइड है, जो डेप्थ है, जो लॉयल्टी है, जो प्यार है, जो रिलेशनशिप की डिमांड है, वो तो पूरी नहीं होगी। तो यहाँ पर जो भी आप फैसला लेते हो, क्योंकि हम विजुअल क्रिएचर हैं ना, हम देखकर चीज़ें पसंद करते हैं, जो दिखता है वो बिकता है। क्यों narcissist बिकता है इस दुनिया में? क्यों सब उसे पसंद करते हैं? क्यों वो उसका चार्म हर जगह नज़र आता है? बिकॉज वो दिखता है ना, उसने सारा काम ही देखने पर किया है, ज़ाहिरी शख्सियत पर किया है, तो वो दिख रहा है तो वो बिकेगा भी, वो डिमांड में भी रहेगा। इसके बनिस्बत, इसके बरअक्स वो इंसान जो अपनी लाइफ में रिलेशनशिप में भी एफर्ट डालता है, फिर थोड़ा बहुत काम में भी करता है, तो वो इतना हाई अचीवर नहीं होता ना, वो इंसान इतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाता। और ऐसा इंसान फिर डिमांड में भी बहुत ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि हम विजुअल क्रिएचर हैं, हम चीज़ें देखकर इम्प्रेस होते हैं, हम मटीरियलिस्टिक क्रिएचर हैं। और मटीरियलिस्टिक इंसान होने में कोई बुराई नहीं है, मटीरियलिस्टिक होना हमारी रियलिटी है। लेकिन जब मटीरियल हमें मिल जाता है, जब उसका डोपामीन हम चख लेते हैं, सब कुछ हो जाता है, फिर हमें ख्याल आता है कि अरे भाई ज़िंदगी तो मटीरियल से भी आगे है। फिर हमें एहसास होता है कि ये जो चार्म है, ये जो कॉन्फिडेंस है, ये जो बहुत सारा पैसा है, गाड़ी है, घर है, इसकी तो बहुत बड़ी कीमत है जो आप अभी अदा कर रहे हैं। जी हाँ, इसलिए ज़िंदगी में जब भी कोई फ़ैसला करें तो सोच लें कि क्या मैं इसकी कीमत अदा करने को तैयार हूँ। अगर आपने अपना हंड्रेड परसेंट अपने काम को देना है तो रिलेशनशिप तो हाथ से जाएगा। क्यों? क्योंकि एनर्जी और टाइम लिमिटेड है। जहाँ टाइम दोगे, जहाँ एक्शन लोगे, वहाँ से आपको रिजल्ट मिलेगा, फल मिलेगा। जहाँ कर्म करोगे वहाँ फल मिलेगा। narcissist भी अगर मेहनत करेगा ना तो फल तो उसे भी मिलेगा, हाई अचीवर तभी तो वो बन जाता है। इसलिए आपको देखना होता है कि मुझे कहाँ क्या चाहिए, क्या मुझे रिलेशनशिप चाहिए? हाँ मुझे रिलेशनशिप चाहिए, तो फिर मैं क्या करूँगा, मैं अपने काम से थोड़ा सा टाइम चुरा कर अपनी फैमिली को दूंगा, अपने रिलेशनशिप को दूंगा, और जब मैं वो कर्म करूँगा तो जाहिर सी बात है उसका रिजल्ट आएगा। किस सूरत में? एक अच्छे रिलेशनशिप की सूरत में। और आप अपनी ज़िंदगी में याद रखें कि हर जगह ना थोड़ा थोड़ा टाइम देते हो, अगर आपको वाकई में एक बैलेंस लाइफ चाहिए, वरना तो फिर आप narcissist की तरह हंड्रेड परसेंट अपनी बाहर की दुनिया को दे दो और रिलेशनशिप पर या जो आपके इनर पीस है उस पर कोई काम मत करो, वो भी बेहतर है आपके लिए। अगर आप ऐसा बनना चाहते हो तो कोई गलती नहीं है इसमें, कोई मसला नहीं है, आपकी ज़िंदगी आपका फ़ैसला। लेकिन अगर आप चाहते हो कि नहीं यार मुझे लाइफ में थोड़ा सा रिलेशनशिप भी चाहिए, थोड़ा मुझे अपने ऊपर भी काम करना है, थोड़ा मैं काम को भी टाइम देना चाहता हूँ, थोड़ी ग्रूमिंग करनी है अपनी, तो आपको थोड़ा थोड़ा ना हर बॉक्स में डालना होता है।
आपको हर एक बॉक्स में चेक लगाना पड़ता है, आपको देखना पड़ता है कि अभी मेरी ज़रूरत सबसे ज़्यादा कहाँ है। अगर आपकी बीवी परेशान हो रही है या उसकी लाइफ में कुछ ऐसा हुआ है जिससे उसको दर्द है, तकलीफ़ है, तो आप देखते हो कि यार यहाँ मेरी ज़्यादा एफर्ट जाएगी क्योंकि मेरी बीवी को मेरी ज़रूरत है। आप काम को थोड़ा सा इग्नोर कर लेते हो, लेकिन जैसे आप देखते हो कि हाँ अब मेरी वाइफ स्टेबल है, मेरी फैमिली स्टेबल है, तो अब मैं जो मेरा टाइम है वो ज़्यादा अपने काम को दे सकता हूँ और अच्छे पैसे कमा सकता हूँ, तो आप फिर पैसे कमा लेते हो। तो आप ना हर जगह थोड़ा-थोड़ा देखते रहते हो कि अभी आपकी ज़िंदगी में आपकी ज़रूरत कहाँ है। क्या बच्चों को टाइम देना है, बीवी को टाइम देना है, या सारा टाइम बिजनेस को देना है, काम को देना है, जॉब को देना है, किसको देना है, ये आपको डिसाइड करना होता है। और जैसे आप अपनी लाइफ में जो आप फैसले लेते हो, जो आप डिसीजन लेते हो, जो आपकी वैल्यूज़ होती हैं, जो आपकी प्रायोरिटीज़ होती हैं, यानी कि जिस चीज़ को आप फौकियत देते हो, अहमियत देते हो, आपकी लाइफ वैसी ही हो जाती है। तो जिस narcissist को आपने अपनी ज़िंदगी में एंटर किया था वो तो अब आपको वो सब दे रहा है, लेकिन आपकी डिमांड चेंज हो गई है। आपने करीब से देख लिया उसको कि यार ये चार्म, कॉन्फिडेंस, पैसा, रैंक, गाड़ी, ये सब तो मुझे खुश करने में नाकाम है। तो अब वो आपका मसला है, क्योंकि फ़ैसला तो आप ले चुके हो ना। अब आपने कैसे डील करना है, अपने स्पाउस को कैसे छोड़ना है, उसको अगर आप छोड़ सकते हो तो छोड़ दो, क्योंकि आप जो उससे चाहते हो वो आपको कभी नहीं देगा। या पहले उससे कम्युनिकेट कर लो, बात कर लो उससे कि भाई इस तरह से नहीं चलेगा, हमें अपने रिलेशनशिप पर काम करना चाहिए। सब कुछ ज़ाहिरी या बाहर का नहीं होता, कुछ अंदर भी होता है, कुछ आपका इनर भी होता है ना। लेकिन अगर वो तैयार नहीं है, और चूँकि narcissist और हाई अचीवर्स कभी तैयार नहीं होते अपने आप को चेंज करने के लिए या अपने जो उनकी प्रायोरिटीज़ हैं वो बदलने के लिए, वो तैयार नहीं होते। narcissist बंदा क्यों इतनी सारी ख़वातीन के साथ अफेयर रखता है या इन्वॉल्व रहता है? क्योंकि देखें, जो हाई अचीवर बंदा होता है ना, कामयाब इंसान, अब कामयाबी की भी एक लिमिट होती है ना। आप हर वक्त हर महीने तो कामयाब नहीं हो पा रहे हो, आपने कामयाबी हासिल कर ली, आप एक पोस्ट पर पहुंच गए, आपकी ग्रोथ फिर स्लो हो जाती है। फिर ज़िंदगी में जो डोपामीन है, जो खुशी है सक्सेस से मिलने वाला, वो कम हो जाता है। अब ऐसे में जो narcissist इंसान है या जो ट्रॉमेटाइज्ड है या जिसने या जिसके जो है ना वो अपने आ, कुछ बड़ी डार्कनेस है उसके अंदर, अब वो इंसान का जो ब्रेन है ना उसके अंदर कोई डोपामीन होता नहीं, वैसे उसका सारा डोपामीन बाहर से आता है, बाहर से, ठीक है। अब बाहर की सक्सेस की भी लिमिट है, मटीरियल की भी लिमिट है। तो ऐसे जो लोग होते हैं ना, वो अपने आप को बेहतर फील करवाने के लिए, डोपामीन के लिए, अपना मूड अच्छा रखने के लिए काफ़ी सारी ख़वातीन का सहारा लेते हैं।
जितनी ख़वातीन के साथ वो जुड़े हुए होते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, उनके साथ कनेक्टेड रहते हैं, तो उससे उनका मूड अच्छा रहता है, क्योंकि उनके ब्रेन में डोपामीन रिलीज़ होता है। वो बिना इसके नहीं रह सकते। वो लॉयल एक रिलेशनशिप में, एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में मेहनत नहीं कर सकते, क्योंकि उनको ये सब करने के लिए ना पहले बहुत सारा अपना ट्रॉमा हील करना होगा। वो डिप्रेशन में होते हैं, उनका ब्रेन बहुत डिप्रेस्ड होता है, स्ट्रेसफुल होता है। ऐसा ब्रेन कभी भी लॉयल नहीं हो सकता, एक एक रिलेशनशिप में नहीं चल सकता। उसको बार बार नयापन चाहिए, उसको बार बार डोपामिन हिट चाहिए ताकि वो अपने बारे में अच्छा महसूस करे। तो अगर आप उन लोगों में से हैं, फिर आपको चाहिए कि आप अपने ऊपर रिफ्लेक्ट करें, अपने ट्रॉमास को हील करें, अपने डिप्रेशन को ठीक करें, प्रोसेस करें, अपने स्ट्रेस को मैनेज करें, अपनी हेल्थ अच्छी करें और एक रिलेशनशिप में कमिटेड रहना सीखें। रिलेशनशिप भी काम है, वर्क है, हार्ड वर्क है, मेहनत करनी पड़ती है, टाइम देना पड़ता है। तो अगर तो आप ऐसे इंसान हैं तो आप गौर कर सकते हैं। अमूमन वैसे लोग जो इस किस्म के लोग होते हैं, जो नार्सिसिस्टिक होते हैं, ट्रॉमेटाइज्ड होते हैं, वो गौर नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि उनके अंदर इतनी विल पावर ही नहीं होती, इतना डोपामिन ही नहीं होता ब्रेन में कि वो जो बोरियत है, जो ज़िंदगी की तल्ख रियलिटी है, बोरिंग हकीकत है, वो उसको फेस करें, उसका सामना करें। ये विल पावर, ये स्ट्रेंथ और ब्रेन में इतना डोपामिन या सेरोटोनिन ऐसे लोगों का होता ही नहीं है। डिप्रेशन का मतलब क्या होता है? डिप्रेशन का मतलब होता है आपके ब्रेन में जो मोटिवेशन का हार्मोन है डोपामीन, वो नहीं है। वो अपनी जो बेस लाइन है ना, उससे भी नीचे जा चुका है। यही वजह है कि कोई एक्साइटमेंट नहीं है आपको, कोई आपका किसी काम में दिल नहीं लगता, आपसे कोई काम नहीं होता, कोई मोटिवेशन नहीं है, आप नाखुश हैं, बहुत सैड हैं, क्रॉनिक सैडनेस है। तो डिप्रेस्ड ब्रेन यही होता है, उसमें डोपामीन नहीं होता, उसमें मोटिवेशन नहीं होती, वो इमोशंस को फील ही नहीं कर सकता। और ज़्यादातर हाई अचीवर्स डिप्रेस्ड होते हैं, स्ट्रेसफुल होते हैं, ये हकीकत है। मेरे ऐसे बहुत से जानने वाले हैं, मेरी ऐसी बहुत सी फ्रेंड्स हैं जिनको मैंने ऐसे फैसले लेते हुए देखा है जिसके फिर बहुत ही गंभीर कॉन्सिक्वेंसेस उन्होंने बर्दाश्त किए। मिसाल के तौर पर मेरी एक दोस्त जो कि बहुत खूबसूरत, बहुत ही पोलाइट, बहुत ही अच्छी लड़की है, और उसकी शादी एक नार्सिसिस्टिक इंसान से हुई है। अगर देखा जाए तो उसके साथ बहुत गलत हो रहा है, गलत हुआ भी है, लेकिन अगर मैं बहुत डीपली जाकर एनालिसिस करूं तो उस लड़के से उसने अपनी पसंद से शादी की। और क्यों की? क्योंकि वो इकलौता था, अब्रॉड से पढ़कर आया था, उसका अपना बिजनेस था, चार्मिंग था, डैशिंग था। तो जाहिर सी बात है जब आप ये क्वालिटीज़ देखोगे और शादी करोगे तो फिर आपको पता होना चाहिए कि वो जो बंदा है वो बहुत नार्सिसिस्टिक है, उसकी माँ नार्सिसिस्टिक है, तो वो इकलौता बेटा है, वो narcissist माँ का तो बेटा आपको पता है narcissist ही होना है, क्योंकि वो उसका एक्सटेंशन है।
तो उस लड़की की जो हालत है ना, वो देखकर मुझे बहुत दुख होता है, लेकिन इसके लिए कहीं ना कहीं वो खुद ज़िम्मेदार है, क्योंकि जिन वैल्यूज़ की बुनियाद पर उसने उस लड़के को चूज़ किया, उसका इंतखाब किया, वो वैल्यूज़ उसे वो सुकून, वो प्यार, वो पीस नहीं दे सकती। वो narcissist है भाई, वो ऐसा ही रहेगा, वो तो ऐसा ही है। तो बहुत सोच समझ के ज़िंदगी में फ़ैसले लिया करें, क्योंकि हर एक फ़ैसले की कीमत होती है। कैलकुलेट किया करें कि ये जो मैं कर रहा हूँ इसकी ये ये कीमत है, तो क्या मैं ये अदा करने के लिए तैयार हूँ। याद रखें, आपको अपनी ज़िंदगी में वही मिलता है जो आप अपने लिए सेलेक्ट करते हैं, जो आपकी वैल्यूज़ होती हैं। तो आप किसी को भी इल्ज़ाम नहीं दे सकते अपने उस फ़ैसले के लिए, क्योंकि उसके लिए आप ज़िम्मेदार हो, आप रिस्पॉन्सिबल हो। आप कहोगे मैं तो अवेयर नहीं था, जब नहीं थे तो अब सहना पड़ेगा ना, अवेयरनेस नहीं थी तो अब सहो। यही है जो है वो है, it is what it is. आपकी सफरिंग कोई कम नहीं कर सकता। तो यहाँ पर हम narcissist को कितनी गालियाँ दे दें, कितना उसको कोस लें, लेकिन आपने ही उसको पसंद किया ना। क्यों पसंद किया आपने? कुछ क्वालिटीज़ थी उसमें, उसकी बुनियाद पर आपने उसको पसंद किया और वो आपको वो सब लाकर भी दे रहा है। narcissist जो बंदा होता है, उसकी बीवी भी टिप टॉप रहती है, वो खुद भी टिप टॉप रहता है, बच्चे भी बहुत अच्छा दिखते हैं, ठीक है, गाड़ी भी अच्छी होती है, घर भी अच्छा होता है, हर चीज़ परफेक्ट होती है उसकी। तो आपको यही तो इम्प्रेस किया था, अब रहो इसके साथ, इसके साथ रहना पड़ेगा आपको। अगर तो वो इंसान अपने ऊपर काम करने को तैयार नहीं है, अगर तो आप भी अपने ऊपर काम करने को तैयार नहीं हो और दोनों मिलकर रिलेशनशिप पर काम करने को तैयार नहीं हो, तो यहाँ पर मैं ना ही narcissist को ब्लेम करूँगी और ना ही उस इंसान को जिसने वो फ़ैसला लिया उस उस narcissist से शादी करने का, क्योंकि भाई लिया है आपने फ़ैसला, अनअवेयर थे आप, अब आप सहोगे। तो यहाँ पर मैं narcissist को ब्लेम नहीं करूँगी, क्योंकि वो तो जैसा है वो वैसा है। उसने आपको जो चीज़ ऑफ़र करने का वादा किया था वो तो आपको ऑफ़र कर ही रहा है ना। चार्मिंग तो वो आज भी है, कॉन्फिडेंट तो वो आज भी है, आपके साथ चलता है तो लोग कहते हैं वाह यार क्या शौहर है इसका, कितनी लकी है ये, कितनी खुशनसीब है। तो यही तो चाहती थी ना आप, मिल गया आपको, लेकिन उसकी कीमत है, कीमत आपको पता नहीं थी। कीमत का पता लगाना ज़रूरी है कि कोई इंसान अगर आपके लिए कुछ कर रहा है तो सोचें क्या कीमत है जो मुझे अदा करनी है इस एहसान की जो ये बंदा मेरे लिए कर रहा है। कोई भी यहाँ पर खल्क खिदमत करने नहीं बैठा हुआ, कोई भी आकर आपको फ्री में ना आपका ख्याल रखने के लिए नहीं आ रहा। यहाँ पर हर किसी के अपने अल्टीरियर मोटिव्स हैं। यहाँ पर हर इंसान आपसे एक कीमत चाहता है और वो कीमत आपको अदा करनी पड़ती है। इसलिए अवेयर रहें, अपने अंदर झांकें, आप कौन हैं, क्या चाहते हैं, और जो भी फैसला कर रहे हैं क्या उसकी कीमत अदा करने को तैयार हैं। तो यहाँ पर अपने फैसलों पर गौर कीजिएगा और उस कीमत को भी कैलकुलेट कीजिएगा जो आपको अदा करनी पड़ेगी।
क्योंकि यहाँ पर कोई भी खल्क की खिदमत नहीं हो रही, यहाँ पर कोई भी सिर्फ आपके बारे में नहीं सोच रहा, यहाँ पर हर किसी के अल्टीरियर मोटिव्स हैं, आपके भी हैं, और इसमें कोई बुराई नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप ज़िंदगी में किसी भी रास्ते को चाहे चूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो बहुत कामयाब इंसान बन सकते हैं, आप चाहें तो एक बैलेंस लाइफ लेकर चल सकते हैं। आपकी अपनी मर्ज़ी है, आपकी ज़िंदगी, आपकी वैल्यूज़, आपका सफ़र तय तो आपने करना है ना, तो फैसला भी आपने ही करना है। लेकिन बस याद रहे, कीमत, प्राइस, फ्री कुछ भी नहीं है, नेचर कुछ भी फ्री में नहीं देती, हर चीज़ की कीमत है, बस ये बात याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.